अस्सलाम viewers, my name is Rizwan Cheema, founder and CEO of Makaan Solutions Private Limited. आपका सफ़र प्लॉट से मकान तक। इस वीडियो में आपको मैं Rudn Enclave के जो मैंने पहले एक वीडियो बनाई थी, इसमें पांच पॉइंट्स एक्सप्लेन किए थे कि जो पांच पॉइंट्स होते हैं लोके किसी भी सोसाइटी के जो पांच कलीदी पॉइंट्स होते हैं उनमें से एक पॉइंट है नंबर वन is location. तो इस पॉइंट पे Rudn Enclave की लोकेशन के हवाले से आपको मैं डिटेल्स एक्सप्लेन करने की कोशिश करूँगा इस कंप्लीट वीडियो में। बात करते हैं Rudn Enclave की लोकेशन के हवाले से, तो Rudn Enclave की जो प्रोमिनेंसी है, जो सबसे बड़ी प्रोमिनेंसी है Islamabad रावलपिंडी की जितनी भी रियल एस्टेट के प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं उनमें जो सबसे बड़ी प्रोमिनेंसी आती है वो ये आती है कि Rudn Enclave की अपनी ज़ाती लोकेशन वो किस तरह की है। Rudn Enclave की लोकेशन की अगर बात करें तो Rudn Enclave एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो रावलपिंडी Islamabad की प्रीमिसेस से थोड़ा सा डिस्टेंट है ड्यू टू अडियाला रोड कंजस्टमेंट, लेकिन इसकी जो सबसे बड़ी प्रोमिनेंसी बनेगी आने वाले दिनों में वो ये बनेगी कि Rudn Enclave जो है वो पाकिस्तान में जो सबसे ज़्यादा prominent within city public road के प्रोजेक्ट्स होते हैं या पब्लिक प्रोजेक्ट्स होते हैं वो होते हैं रिंग रोड्स। जैसे लाहौर के अंदर रिंग रोड है, तो लाहौर के अंदर रिंग रोड जिस प्रोजेक्ट के पास से भी गुजरता है तो उस प्रोजेक्ट की वैल्यू three four five six times बढ़ जाती है। इस तरह अगर बात करें Rudn Enclave की लोकेशन के हवाले से, Rudn Enclave एक ऐसी सोसाइटी है जिसकी प्रोमिनेंसी उसकी लोकेशन की वजह से बहुत ज़्यादा अहम हो जाती है, क्योंकि Rudn Enclave की जो लोकेशन है वो ऐसी है कि रिंग रोड रावलपिंडी, जिसका मोस्ट प्रोबेबली आने वाले ट्वेंटी फिफ्थ, ये जो कमिंग ट्वेंटी फिफ्थ दिसंबर है, इसको इफ्तिताह हो जाएगा by the PM of Pakistan Imran Khan साहब। इनकी वजह से इफ्तिताह होने की वजह से इस रिंग रोड की जब अलाइनमेंट है उसमें Rudn Enclave के सेंटर से, यानी Rudn Enclave के बिल्कुल मिडल से Rawalpindi Ring Road गुजरता है और Rudn Enclave के सामने जो अडियाला रोड का इंटरचेंज है, जो पांच इंटरचेंज हैं इस वक्त currently approved interchange Rawalpindi ring road पे, वो पांच इंटरचेंज जो है, सबसे पहला radio Pakistan interchange, number two Chakbeli road interchange, number three Adiala road interchange, number four Chakri road interchange and number five जो ठलिया इंटरचेंज है। अब इन पांच इंटरचेंजेस के अलावा अगर बात करें तो Rudn Enclave के सामने ज़ीरो किलोमीटर के डिस्टेंस पे जो लोकेशन है Rawalpindi Ring Road इंटरचेंज की वो आती है। उसकी वजह से Rudn Enclave को फ़ायदा ये होगा कि Rudn Enclave एक बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट प्रोजेक्ट बन जाएगा। लेट से कोई भी इंडिविजुअल ट्रैवल कर रहा है from GT road N H forty five, ये जो इस रोड पर ट्रैवल कर रहे हैं, ये आने वाले दिनों में जो खारियाँ सियालकोट मोटरवे कनेक्ट होगी एम टू को, उस पर ट्रैवल कर रहे हैं, तो उन लोगों के लिए बड़ी ईजी एक्सेस जो इस वाली बेल्ट बनती है जिसमें गुजर खान, दीना, झेलम, झेलम, मंगला, ये इस तरह वाली बेल्ट बनती है गुजरांवाला तक, इस बेल्ट के लोगों को बड़ा ईजी कम्यूट होगा Rudn Enclave तक एक्सेस लेना। और जिन लोगों ने ट्रैवल करना है रिंग रोड से, यानी कि इस बेल्ट के लोग जब ट्रैवल करते हैं वो ऐसा तो नहीं करते कि उन्हें अगर लेट से न्यू Islamabad इंटरनेशनल एयरपोर्ट जाना है तो पहले वो लाहौर जाएँ और लाहौर जाने के बाद मोटरवे के थ्रू वापस आएँ और वापस आने के बाद वो लाहौर जाएँ। आजकल की डेट में जो एक्सेस इस्तेमाल होती है Rudn Enclave की, मैं एक्सेस की पॉइंट की बात करूँ कि इसकी लोकेशन की प्रोमिनेंसी की, जो भी इस बेल्ट के लोग हैं जिसमें दीना, झेलम, मंगला, खारियाँ, सियालकोट, गुजर खान और इससे पीछे आप गुजरांवाला तक कर लें, जो भी इस बेल्ट के लोग हैं वो जीटी रोड से ट्रैवल करते हैं एन एच फोर्टी फाइव से, उसके बाद Islamabad एक्सप्रेस वे को यूटिलाइज़ करते हैं, Islamabad एक्सप्रेस वे को यूटिलाइज़ करके देन श्रीनगर हाईवे और श्रीनगर हाईवे से वो न्यू Islamabad एयरपोर्ट की एक्सेस लेते हैं। ये कॉमन आज की डेट में जो इस एरिया के रेजिडेंट्स हैं वो कर रहे हैं। जब रिंग रोड बनेगा तो रवात से, रेडियो पाकिस्तान से लेफ़्ट मुड़ के टुवर्ड्स न्यू Islamabad एयरपोर्ट के लिए वो रिंग रोड का इस्तेमाल करेंगे। तो पहला स्टॉप आता है जो रिंग रोड के इंटरचेंज का, वो आता है जो रेडियो पाकिस्तान का स्टॉप होगा, जहाँ से रिंग रोड स्टॉप होगा, जो डीएचए वैली के अपोजिट साइड पे होगा। नंबर टू जो चक बेली रोड पर स्टॉप आएगा। नंबर थ्री जो अडयाला रोड पर स्टॉप आएगा। अडयाला रोड पर जब स्टॉप आएगा तो रिंग रोड के बिल्कुल जीरो किलोमीटर के डिस्टेंस पे एक सोसाइटी ये Rudn Enclave है। इसकी मार्केट वैल्यू में क्योंकि बहुत ज़्यादा फुटफॉल होगा, बहुत ज़्यादा विजिटर्स होंगे यहाँ से गुजरने वाले, तो इसकी वजह से इसके फुटफॉल में इजाफे की वजह से यहाँ पे आज की डेट में देखें तो आपको सात मरले का प्लॉट मिलता है अठारह लाख रुपए का, जो मोर देन नॉमिनल है। यानी कि अगर आप बात करें प्राइसेस की इस एरिया में, इस बेल्ट में, तो आप रिंग रोड की सराउंडिंग में जब डेवलप हो जाएगा तो शायद एक मरले का प्लॉट का रेट अठारह से बीस लाख होगा। आज की डेट में आपको सात मरले का प्लॉट जो है अठारह लाख का मिलता है विद सम नॉमिनल प्रॉफिट। तो इस चीज़ को देखा जाए अगर तो आने वाले दिनों में रिंग रोड की वजह से Rudn Enclave को सबसे ज़्यादा, जो एक सोसाइटी Rudn Enclave है जो रिंग रोड का सबसे बड़ा एडवांटेज उठाएगी। पब्लिक रोड किसी भी शहर को मिलना आमतौर पे आसान नहीं होता, लेकिन पब्लिक रोड जब मिलते हैं किसी भी सोसाइटी को तो उस सोसाइटी की वर्थ में रातों रात बहुत ज़्यादा इजाफा होने के बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट चांसेस होते हैं। तो ये Rudn Enclave की लोकेशन के हवाले से एक कलीदी पॉइंट था कि रिंग रोड की एक्सेस। नंबर टू के Rudn Enclave जो है वो बहरिया टाउन फेज़ एट एक्सटेंशन के बिल्कुल अपोजिट साइड पर वाक़ है, यानी एक साइड पर इसके रिंग रोड आ जाएगा, अपोजिट साइड पर बहरिया टाउन फेज़ एट एक्सटेंशन आ जाएगा। तो दोनों साइड से ब्रांडेड, एक तो पब्लिक रोड है, एक तो बहुत अच्छी प्राइवेट सेक्टर सोसाइटी है, दोनों साइड से ईजी कम्यूट जो होगा लोगों को अवेलेबल होगा। लोग आज की डेट में बहरिया टाउन फेज़ एट में कॉमनली आपको जाएंगे तो कॉमन घर आपको बने हुए मिलते हैं, तो यहाँ वहाँ तक लोगों का ईजी कम्यूट डेली बेस पे अवेलेबल है। उससे थोड़े से डिस्टेंस पे जब Rudn Enclave मुकम्मल कंप्लीट होगा तो इसकी भी प्रोमिनेंसी मार्केट में बहुत ज़्यादा हो जाएगी। So viewers this was it from today. अगर आपको Rudn Enclave में बुकिंग के हवाले से कुछ मालूमात चाहिए तो मेरा नंबर आपकी स्क्रीन पर अवेलेबल है, मुझे व्हाट्सअप कर सकते हैं। इसके अलावा W W W dot Makaan solutions dot com हमारी वेबसाइट है, इसको विजिट करना मत भूलें। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो please do like, comment and share और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें। Rizwan Cheema को दीजिए इजाज़त, अगली वीडियो तक के लिए खुदा हाफिज़।